तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Total Learning में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग फिर से सामान्य विज्ञान का ऑब्जेक्टिव वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं दोस्तों। तो आज मैं बता दूं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है, ठीक है। इसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, और आपको मैं बता दूं कि जो आपका डेली क्लास चलता है वो चलता है आठ बजे शाम में, ठीक है। आठ बजे शाम में डेली क्लासेस चलती है, तो आप सभी लोग Paramedical के लिए ज्वाइन हो सकते हो, जो लोग Paramedical 2021 का एग्जाम देना चाहते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से एक बार आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दीजिए तेज़ी से, और जो लोग लाइक वाला बटन अभी तक से नहीं दबाए तो लाइक वाला बटन तो बनता है यार, लाइक वाला बटन को दबा दो। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे दिखने वाला है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ गया, कहता है मनुष्य की आंख का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनता है। देखिए क्वेश्चन आ गया, कहता है मनुष्य की आंख वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनाती है। ऑप्शन नंबर ए है आइरिस पर, ऑप्शन नंबर बी है पुतली, ऑप्शन नंबर सी है रेटिना, ऑप्शन नंबर डी है कॉर्निया। किस पर दोस्तों वस्तु का प्रतिबिंब बनता है आंख में, किस भाग पर? जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए और जितना ज़्यादा हो सके लोगों को जोड़ने का कोशिश करिए, क्योंकि आप लोग ज़्यादा बच्चे जुड़ते हो तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि नहीं मेरे साथ भी बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, तो मुझे भी अच्छा लगता है और ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए कोशिश करता हूँ कि वीडियो बनाऊँ। हाँ जी, क्या हुआ राइट आंसर दोस्तों, फटाफट कमेंट करके बताइए। तो इंग्लिश का क्लास आप सभी लोग को कैसा लगा था ज़रूर बताइएगा। हाँ जी, इंग्लिश का क्लास कैसा लगा था? आज मैं फर्स्ट क्लास लिया था दोस्तों, मैं लिया था, ठीक है, इंग्लिश का, जिसमें हम लोग क्या किए थे, टेंस को पढ़े थे, ठीक है, टेंस का इंट्रोडक्शन क्लास लिया था। फिर जो नेक्स्ट वाला आएगा ना पार्ट, उसमें आपको इंग्लिश का और भी बढ़िया तरीके से मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे देखिएगा जी, ए, साइंस की ओर बढ़ जाते हैं। कहता है मनुष्य की आंख वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनाती है, तो वो बनाती है रेटिना पर दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी जो बता रहे हैं उनका राइट है। हाँ जी, बहुत सारे विद्यार्थी लोग सी बता रहे, बहुत अच्छा, रेटिना, ठीक है यार, रेटिना पे ही बनाता है। सभी लोग सही आंसर करो, ठीक है, कोई ए बताते हो, कोई बी बताते हो, कोई सी बताते हो, कोई डी बताते हो। यहाँ पे मालूम है चारों ऑप्शन आ जाता है, तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों, ठीक है, ऐसा नहीं करना। हाँ ठीक है, आप गलत बता रहे हो, बहुत अच्छा, कमेंट तो कर रहे हो, आप प्रैक्टिस कर रहे हो, सीखने की इच्छा है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। गलत बता रहे हो, बहुत अच्छा, ठीक है, लेकिन बताना ज़रूर, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी लोग केवल देखते रहते हैं। यार प्रैक्टिस करो, बहुत मज़ा आएगा। चलिए क्या हो जाएगा right answer, option number C retina, ठीक है। हाँ जी, चलिए क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते देखिए क्वेश्चन नंबर दो कहता है दूध का पीएच मान होता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो कहता है दूध का पीएच मान होता है कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए आठ दशमलव चार, ऑप्शन बी है सात दशमलव चार, ऑप्शन नंबर सी है नौ दशमलव चार, ऑप्शन नंबर डी है छः दशमलव चार। क्या होगा राइट आंसर? फटाफट आंसर करके बताइए। आप सब लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिएगा तो वहां पे आपको पीएच मान से क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे अम्ल का पीएच मान कितना होता है या दूध का कितना होता है या रक्त का कितना होता है, ठीक है, या यूरिया का कितना होता है या क्षार का पीएच मान कितना होता है, इस टाइप से एक न तो एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो हम लोग सभी को करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा सभी लोग मिलाते चलिएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा, दूध का पीएच मान ना पूछ रहा है तो दूध का पीएच मान आप सभी को याद रखना है, क्या होगा, क्या होगा, हाँ जी ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे हैं उनका राइट है सिक्स छः दशमलव चार, ठीक है, सिक्स दशमलव फोर, सिक्स पॉइंट फोर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। याद रख लीजिए, जिनको नहीं पता है जी वो लोग याद कर लेंगे, बहुत अच्छी बात है, सीखने के लिए आए हुए हैं, सीखेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे है, कहता है क्वेश्चन नंबर तीन, सीसा संचायकों में कौन सा अम्ल प्रयुक्त होता है? सीसा संचायक कहने का मतलब दोस्तों बैटरी, ठीक है, लेड लेड स्टोरेज बैटरी, ठीक है, लेड स्टोरेज बैटरी आप लोग क्लास ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, lead storage S T storage battery, ठीक है, ये लेड स्टोरेज बैटरी में कौन सा अम्ल होता है? Acid. Option number A H C L, option number B है एच एन ओ थ्री और ऑप्शन नंबर सी है H two S O four, option number D है C S three C double O H. कौन सा अम्ल होता है? फटाफट आंसर करके बताइए तो। हाँ जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। देखिए सीसा संचायक का है या सीसा बैटरी का है तो आपको क्या मारना है हमेशा, उसमें कौन सा अम्ल होता है, वो होता है H two S O four, H two S O four. अब ये सीसा संचायक होता कौन चीज़ है, अब इसको समझ लो। देखो आप लोग घर में जो बैटरी यूज होता है, ठीक है, इन्वर्टर में जो बैटरी यूज होता है ना, वही सीसा संचायक बैटरी है। और उसमें जो आप लोग एसिड डालते हो, पानी नहीं, जो बैटरी का पानी होता है वो H two S O four नहीं होता है। देखना उसमें दो टाइप्स के होगा, देखना ये ऐसा आपका बैटरी होता है ना, तो यहाँ पे क्या होगा, चरखुट में होगा, ठीक है, यहाँ पे ये एक, एक इधर से आप लोग क्या करते हो, इसमें आप लोग पानी डालते हो और जो बीच में होता है, जो बीच में गोल गोल, उसमें क्या होता है, एसिड डाला जाता है, ठीक है। जब बैटरी आपका ख़राब हो जाता है ना, तो फिर से आप लोग सब पानी को बिक दो और फिर से इसमें अगर एसिड डालते हो, H two S O four खरीद करके ला करके इस बीच वाले आइकन में, तो आपका क्या होगा, अगर बैटरी में चार्ज लगा दोगे H two S O four डाल करके, तो यदि वो चार्ज उठा लिया तो बैटरी फिर से ठीक हो जाएगा, नहीं उठाएगा तो फिर तो आपको इसमें अंदर एक प्लेट लगा हुआ रहता है, उस प्लेट को चेंज करोगे तो आ जाएगा फिर से बैटरी, ठीक है।
समझ गया ना? तो इसमें दो जगह होता है, ठीक है, एक आपका बैटरी का पानी भरने के लिए होता है और एक इसमें होता है बीच में यहाँ पे गोल गोल सिक्का जैसा, सिक्का से खोलने वाला दिया हुआ रहेगा, उसमें क्या होता है, एसिड भराता है, ठीक है। चलिए जी क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते देखिए क्वेश्चन नंबर फोर कहता है बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है। बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है। देखिए दोस्तों, मैं प्रैक्टिकली इसलिए करता हूँ ना कि लोगों को प्रैक्टिकली समझने में बहुत मजा आता है और समझ में भी आ जाता है, इसलिए आप किसी भी चीज़ को समझना चाहो ना तो प्रैक्टिकल ज़िंदगी में उसको लो, ठीक है। लाइफ में जो लाइफ चल रहा है ना, आपका लाइफ है ना, उसी के अंदर में उसका एग्जाम्पल खोजो, ना कि कॉपी किताब वाला एग्जाम्पल। कोशिश करो कि जितना लाइफ में है ना उसको एग्जाम्पल को खोजें। कॉपी किताब में तो लाखों एग्जाम्पल मिल जाएगा, लेकिन जो लाइफ में एग्जाम्पल रहेगा ना वो एक बार घुस गया ना तो हमेशा के लिए घुस जाता है, कभी भुलाओगे नहीं। देखिए बल का सीजीएस मात्रक क्या है? Option number A newton, option B है केल्विन, ऑप्शन नंबर सी है डाइन, ऑप्शन नंबर डी है डेसिबल। क्या होगा? सीजीएस मात्रक पूछ रहा है, ठीक है, सीजीएस मात्रक ध्यान दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर मिलाइएगा सभी लोग। देखिए बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है, तो जो लोग ऑप्शन नंबर सी डाइन बता रहे हैं उनका राइट है जी। हाँ जी, क्या होता है, बल का सीजीएस मात्रक डाइन होता है। और यदि क्वेश्चन है पूछ दे कि बल का एसआई यूनिट क्या होता है, एसआई मात्रक जल्दी से बताओ तो आप सभी लोग कमेंट करके। सीजीएस तो डाइन हो गया, ठीक है, बहुत अच्छा, लेकिन लेकिन एसआई मात्रक क्या होगा बताओ जल्दी से, जल्दी से बताइए आप सभी लोग। हाँ जी, क्या होगा दोस्तों, बहुत अच्छा, क्या हो जाएगा, न्यूटन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, न्यूटन, ठीक है, न्यूटन इसका क्या है, एसआई यूनिट है और सीजीएस मात्रक डाइन होगा। तो अब न्यूटन और डाइन के बीच में कुछ संबंध होगा, कुछ संबंध होगा, कितना का संबंध होगा उसको देख लीजिए, ठीक है, उसका भी देख लीजिए। एक न्यूटन बराबर कितना डाइन होता है, याद रखिए आपसे भुलाना नहीं है, दस के पावर फाइव डाइन, ठीक है, डी वाई कर देता हूँ डाइन, ठीक है। इस संबंध को याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है आपके एग्जाम में कि एक न्यूटन बराबर कितना डाइन होता है। ऑप्शन में रहेगा दस के पावर पाँच, दस के पावर आठ, दस के पावर दस, दस के पावर माइनस पाँच। तो आपको याद रहेगा, तो आप लोग यही वाला आंसर मारोगे, ठीक है, समझ रहे हो ना किस टाइप से Paramedical में पूछा जाता है। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है एवोगाड्रो संख्या का मान होता है, ठीक है, एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए है छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस के पावर बाईस, छः ऑप्शन नंबर बी कहता है छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस के पावर तेईस, ऑप्शन नंबर सी कहता है छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस के पावर चौबीस, ऑप्शन नंबर डी कहता है छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस के पावर पच्चीस। तो क्या होगा राइट आंसर? कौन सा एवोगाड्रो संख्या का मान है? सब आप लोग केमिस्ट्री में ट्वेल्थ में पढ़ोगे, किसी भी बोर्ड से रहो आप, झारखंड से रहो चाहे यूपी से रहो चाहे बिहार से रहो, ये वाला तो आपको सबके किताब में एनसीईआरटी है भैया, एनसीईआरटी फॉलो करना है।
सीबीएसई पैटर्न। चलिए तो मिलाते चलिएगा सभी लोग आंसर जो लोग उत्तर कर रहे हैं। यहाँ पे एवोगाड्रो संख्या नहीं कह रहा है भैया, तो एवोगाड्रो संख्या याद रखना कितना होता है। हाँ जी बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं सभी लोग। हाँ जी बी हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस के पावर तेईस होता है, ठीक है। कितना होता है, दस के पावर तेईस होता है। ये क्या है, एवोगाड्रो संख्या का मान, या इसको कह सकते हो एक परमाणु में, सॉरी एक अणु में परमाणुओं की संख्या, ठीक है। एक अणु में कितने परमाणु की संख्या, इसको भी कह सकते हो इस तरीके से भी, ठीक है। एक अणु में कितने परमाणु संख्या होते हैं, ये इतना होता है परमाणु, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है, कहता है सबसे भारी धातु कौन है। देखिए अब की क्वेश्चन है कि सबसे भारी धातु मेटल, ठीक है, मेटल की बात हो रही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है लिथियम, ऑप्शन नंबर बी है ओशियम, ऑप्शन नंबर सी iron, option number D है सिल्वर। क्या होगा जल्दी से बताइए तो। हाँ जी बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर जो लोग बी बता रहे हैं उनका राइट है जी। हाँ जी क्या हो जाएगा, ओशियम, ठीक है दोस्तों, ओशियम सबसे भारी धातु धातु है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, ओशियम सबसे भारी धातु है। और इसको हम लोग सूचित किससे करते हैं पता है आप सभी को? हाँ ठीक है, इसको सूचित हम लोग ओ एस से करते हैं। आप लोग टेबल यानी कि निकाल लेना मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, तो उसमें आपको एस ओ देखिएगा कितना नंबर पे, छिहत्तर नंबर पे, तो आपको दिख जाएगा सबसे भारी तत्व। और इसका द्रव्यमान कितना होता है, तो एक सौ नब्बे दशमलव दो के अप्रॉक्स होता है, ठीक है, इसका द्रव्यमान होता है। और छिहत्तर इसका परमाणु संख्या, तो आप सभी लोग जा करके देख सकते हो, ठीक है, सबसे भारी धातु है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है दोस्तों दिया सलाई में प्रयुक्त होता है। दिया सलाई आप लोग जानते हैं, उसमें कौन सा चीज प्रयुक्त होता है? ऑप्शन नंबर ए है लाल फास्फोरस, ऑप्शन नंबर बी है beryllium, berry, barium, option number C है मैग्नीशियम और ऑप्शन नंबर डी है स्ट्रेसियम। हाँ जी क्या हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों? हाँ जी बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा लाल फास्फोरस, ठीक है। जिनको नहीं पता वो लोग याद करिए। देखिए दिया सलाई कहते हैं किसको, आप लोग माचिस को जानते हो ना, माचिस, दिया और सलाई वही है। सलाई मतलब समझ जाओ कि सलाई में हम लोग किसका यूज करते हैं, लाल फास्फोरस का। और फास्फोरस के कारण ही सलाई हमारा जलता है और उसमें देखना लाल कलर होगा, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, लाल फास्फोरस। तो इसीलिए दिया सलाई में प्रयुक्त कौन सा होता है, तो लाल फास्फोरस होता है। और लाल फास्फोरस के साथ साथ फास्फोरस डाइसल्फाइड का भी यूज किया जाता है। किसका किसका, तो सल, सॉरी डाई सल्फराइड, ठीक है, फास्फोरस डाई सल्फराइड का भी यूज करते हैं, ठीक है, याद रखिए।
इसका सूत्र क्या होता है? P two S O three, ठीक है, P two S O three का यूज करते हैं साथ में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट आ रहा है, क्वेश्चन नंबर एट आ रहा है, कहता है दोस्तों लैंथेनाइड तथा एक्टिनॉइड ग्रुप में कुल कितने तत्व हैं? आपको मैंने एक पीरियोडिक टेबल का दोस्तों एक ट्रिक वाला वीडियो बना दिया था, तो उससे क्या होगा आपको ब्लॉक एस के तत्व को मैंने पूरा याद करवा दिया था और कितने होते हैं ये आ, क्या कहते हैं, स्तंभ वन में कितने हैं, स्तंभ टू में कितने हैं, रो वन में कितना है, ठीक है, सब बता दिया था, उसमें आपको क्लियर होगा। एस ब्लॉक और पी ब्लॉक हो गया था, डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक बचा हुआ था तो उसका भी मैं ला दूंगा, जिसमें से देखिए एफ ब्लॉक का क्वेश्चन पूछ दिया, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एफ ब्लॉक कहते हैं, ठीक है। लैंथेनॉइड और एक्टिनॉइड को हम लोग क्या कहते हैं, एफ ब्लॉक कहते हैं। इसमें कितने कुल तत्व होते हैं आपको बताइए। ऑप्शन नंबर ए है सत्ताईस, ऑप्शन नंबर बी है चौदह, ऑप्शन नंबर सी है अट्ठाईस और ऑप्शन नंबर डी है तीस। एफ ब्लॉक में। तो चलिए देखिए यहाँ पे राइट आंसर देखिए, एफ ब्लॉक को हम लोग क्या कहते हैं मालूम है? एफ ब्लॉक को इनर ट्रांजिशन भी कहते हैं, ठीक है, यानी कि लैक्टेनॉइड। देखिए जो मेन यहाँ पे मुद्दा पे आते हैं, लैक्टेनॉइड और एक्टेनॉइड हम लोग को क्या कहते हैं, इसको एफ ब्लॉक कहते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, एफ ब्लॉक भी कहते हैं। और एफ ब्लॉक में टोटल कितना होता है, इसमें कितना होता है, इसमें पंद्रह होता है और इसमें भी पंद्रह होता है, ठीक है। तो पंद्रह पंद्रह तीस, यानी कि टोटल आपको कितना हो गया, ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है, तीस हो गया ना, पंद्रह एक्थेनॉइड में और पंद्रह एक्टिनॉइड में, ठीक है, लैथेनॉइड में पंद्रह और एक्टिनॉइड में पंद्रह, तो पंद्रह पंद्रह तीस, और टोटल एफ ब्लॉक में कितना, तो तीस वो हो गया, हो गया ना, कितना आसानी से, ठीक है, याद रखना पड़ेगा इस सब बात को। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि क्षार का पीएच मान होता है। देखिए क्षार का पीएच मान कितना होता है, ऑप्शन नंबर सात, ऑप्शन बी सात से कम, ऑप्शन नंबर सी है सात से ज्यादा, ऑप्शन नंबर डी निश्चित नहीं है। क्या हुआ राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताइए। और अभी तक से यार लाइक वाला बटन नहीं दबाए तो लाइक कर दो सभी लोग, सभी लोग एक बार पूरे तरीके से जितने भी लोग देख रहे हो जितना लाइक कर दो एक बार, मजा आ जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिएगा सभी लोग मिलाइएगा, क्षार का पीएच मान कितना होता है दोस्तों, तो आप सभी लोग को पता होना चाहिए क्षार का पीएच मान कितना होता है, सात से ज्यादा होता है। हाँ जी, हाँ जी, सभी को पता होगा। हाँ जी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो गया, सात से ज्यादा। अब क्वेश्चन में आ जाएगा कि अम्ल का पीएच मान कितना होता है, बताओ तो जल्दी से, अम्ल का पीएच मान कितना होगा? हाँ जी, क्या होगा अम्ल का पीएच मान? बहुत अच्छा, सात से कम। देखो जब क्षार का आपको मालूम हो गया कि सात से ज्यादा, तो अम्ल उसका उल्टा हो जाएगा, सात से कम, और उदासीन का सात हो गया ना, तीनों क्लियर होना चाहिए। क्षार का सात से अधिक, और अम्ल का सात से कम और उदासीन का सात के बराबर, ठीक है, याद हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस कहता है कौन सा तत्व कच्चा लोहा में अशुद्धि के रूप में अधिक मात्रा में मौजूद होता है, ठीक है, अधिक मात्रा में, ठीक है, अधिक मात्रा में मौजूद होता है। ऑप्शन नंबर ए है कार्बन, ऑप्शन नंबर बी है फास्फोरस, ऑप्शन नंबर सी है सिलिकॉन, ऑप्शन नंबर डी है मैग्नीशियम। क्या होगा राइट आंसर? सब ट्वेल्थ में पढ़ना था ये, आपको पढ़ना था तत्व का निष्कर्षण केमिस्ट्री में, ठीक है, जिसमें लोहा का पूरा ब्रांड पढ़ना है, लोहा कैसे बनाया जाता है, लोहा भट्टी वाला, वो सब पढ़ना था उसमें। चलिए इसका राइट आंसर देखिएगा सभी लोग दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम लोग क्लास को खत्म करेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर देखिएगा, अभी मत जाइए। अभी कहता है कौन सा तत्व कच्चा लोहा में अशुद्धि के रूप में अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो अधिक मात्रा में कार्बन पाया जाता है, कितना पाया जाता है, तो चार प्रतिशत, ठीक है, लगभग लगभग चार प्रतिशत। और अशुद्धि के रूप में दोस्तों ये सभी भी पाए जाते हैं, जैसे कि सिलिकॉन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ये लगभग दो दशमलव पाँच प्रतिशत के अप्रॉक्स पाया जाता है, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा पूछ रहा है तो यहाँ पे चार प्रतिशत कार्बन होगा, और जिसी के कारण, कार्बन के कारण जो कि ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, इसके कारण मालूम है कच्चा लोहा को हाथ से इसे मोड़िएगा ना, एकदम बिस्कुट नियर मुड़ाएगा, एकदम क्या मुलायम रहता है ना, एकदम सेम टू सेम उसी मुलायम जैसा रहता है ना नॉर्मल, वैसा ही लगेगा, कोई करा नहीं। हाँ वही आप लोग ढलवा ढलवा लोहा की बात करो तो ढलवा लोहा में बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, जिसमें ढलैया के लिए हम लोग छड़ का यूज करते हैं ना, ढलाई होता है जब घर तब, तो उसमें हम लोग उस छड़ का यूज करते हैं, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आप सभी को ये क्लास मज़ा आया होगा। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।